बाई भोचपुरी इंडस्ट्री में अगर कोई कहे हम प्यार मुहबबत से रहते हैं हमने पुरानी जाती दुश्मनी सभी बुला दी है तो आप समझ लिजिएगा कि वो पक्का जूट बोल रहा है जी हाँ इसका वीडियो हमारे पास है और हम आपको दिखाएंगे कि हम आगे क्या कहना चाहते हैं खेसारी लाल यादों के लिए पवन सिंग ने कुछ कहा है जो की इतना तेज वाइरल हो रहा है और बातों में जादा कुछ नहीं है लेकिन बातों का बतंगड भोचपुरी इंडस्ट्री में हमेशा से बनता आ रहा है वैसे बात कुछ भी नहीं है समझदार अगर है कोई तो वो समझ जाएगा इन सब बातों को लेकर पवन और खिसारी शायद ही अपने आप में कभी लड़े अब आप ये जानना चाहते होंगे कि पवन सिंग ऐसा क्या कह दिए तो चलिए हम आपको दिखाते हैं पहले और फिर उसके बाद इसके बारे में बात करेंगे छट का प्रोग्राम चल रहा था और वो समापन पे था इसी दोरान स्टेज पे रवी किशन पवन सिंग और भोजपुरी जगत के और कई जानीमानी हस्तियां थी इतने में पवन सिंग ने रवी किशन को कहा भाईया आप मेरे बिग बॉस हो लोगों के लिए और लोग भी बिग बॉस होते हुँगे लेकिन आप से बड़ा मेरे लिए कोई बिग बॉस नहीं है अब आप वो वीडियो देख लिजिए जिसमें पवन सिंग रवी किशन को बिग बॉस कह रहे है और अब विवाद यहीं से शुरू होता है लोगों का कहना है कि पवन सिंग ने खिसारी लाली आदो पे टोंट मारा क्योंकि वो बिग बॉस में जा रहे है हाँ बास सही है लेकिन ये बात की बात पे निकली हुई बात थी ऐसा बिलकुल नहीं लग रहा है कि पवन सिंग किसी को टोंट मार रहे है लेकिन आपको तो पता ही है भोजपुरी इंडस्ट्री में बात कहा की कहा पहुच जाती है इस बार भी यही हुआ अब पवन और खेसारी के फैंस भिड़ गए है अपस में शोशल मीडिया पे भाई कभी कोई पवन को सही बता रहा है तो कभी कोई ये कह रहा है कि पवन सिंग जल उठे है खेसारी लाल यादो के पॉपुलर्टी से क्योंकि इंडस्ट्री में पवन सिंग खेसारी लाल यादों से पहले आये थे और आज खेसारी लाल यादों ने पवन सिंग से ज़्यादा बड़ा मुकाम मना लिया है बस इनी बातों को लेकर शोशल मीडिया पे पवन और खिसारी के फैंस आपस में कुटों की तरह लड़ रहे हैं आपस में तू-तू-मै-मै कर रहे हैं अब आपको ये कौन बताए कि ये बातों की बात है अगर इसमें पवन सिंग ने बिग बॉस रवी किशन को कहा है क्योंकि ये छट का पर्व है और आने वाले दिनों में हर एक चीजों को भुला कर सिर्फ छट मैया की अरादना कीजी बोच्पिरी जगत की होट और मसालेदार गोसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले